इस रेसिपी को में बहुत अलग तरीके से बनाने वाली हूँ मसालों में मैंने देसी मुर्गे को बिना तहले पे डाल कर बनाया है ये मुर्गे का सालन खाने में बहुत ही मज़िदार होता है इस मज़िदार सी रेसिपी को आप भी बनाना चाहते हैं मेरे वीडियो को भीना स्कीप किये पूरा देखें और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें यहां पे मैंने लिया है एक केजी देशी मुर्गा इसे मैंने दोकर इसका पानी चान लिया है साथी मैंने लिया है पांच बड़े साथ ही मैंने यहां पे लिया है नमक हरी मिर्च लाल मिर्च का पेस्ट अधरक लहसन का पेस्ट और प्यास का पेस्ट तो चली मैं फटा-फट से इसे बनाना सुरू करती हूं तेल गर्म हो चुका है अब मैं इसमें डाल देती हूं गरम मसाले को फिर मैं इसमें डाल दूंगी कटा हुआ प्याज इसे मैं चलाते वे लाल कर लूगे प्याल लाल हो चुक है अब मैं इसमे डाल देती हूँ अधरक लेसन का पेस्ट तीन चममच इसे मैं मिला लूँगी अब मैं डाल दूँगी प्यास का पेस्ट दो चममच अधर अकलेशन का पेस्ट पहले डालने से कुजबू बहुत अच्छी आती है आप मैं इसमें डाल दूँगी घरी मिर्च लाल मिर्च का पेस्ट तीन चम्मच आपको जितना तीखा पसंद हो आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं साथी मैं डाल दूँगी सुखेवे मसाले मसालो को मैं मिक्स कर लूँगी साथी मैं डाल दूँगी नमक टेस्ट के हिसाब से अब मैं इसमें डाल दूँगी थोड़ा सा पानी और इसे ढखकर दो मीनट तक पका लूँगी यह देखें मसालों को मैंने ढखकर दो मीनट तक पका लिया है अब मैं इसमें डाल दूंगी मुर्गे को इसे मैंने फ्राई नहीं किया है इसे इसी तरह से मैं डालूंगी इसका इसमें टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है एक बर आप इस तरह से भी रेसिपी को बना कर देखें आप येकिन नहीं करेंगे इसका टेस्ट बहुत ही अच्छ अब ढ़कन खोल कर मैं इसे फिर से तीन से चार मिनट तक ढूल लोंगी तीन से चार मिनट मैंने इसे भूल लिया है मसाले किस्से खुश्बू बहुत अच्छी आने लगी अब मैं डाल दूँगी पानी को इसे मैं सोरबा वला बना रही हूँ तो इसमें मैं पानी थोड़ा जादा डालूँगी चीकन गलने में भी थोड़ा सा पानी सुखेगा और मैं इसमें थोड़ा सोरबा रखोंगी इसलिए मैंने पानी को थोड़ा जादा डाला है इसे ढग कर मैं 20-25 मिनट तक पका लूँगी तो 20-25 मिनट हो चुके हैं चिकन जो है वो गल चुका है अब मैं गैस को आफ कर देती हूँ अब मैं इसमें डाल दूँगी कटी भी धनी की बत्ती कैसी लगी आपको रेसिपी कमिन बॉक्स में जरूर बताएं और मेरा वीडियो पसंद आया हो तो लाइक सेर और सब्सक्राइब कर दें